Hi everyone, once again welcome back to my channel. My name is Shashi Kumar. Currently I'm pursuing my final year of MBBS. यार पिछले तीन चार सालों में मैंने लाखों नीट स्टूडेंट्स को गाइड करा है, लेकिन एक प्रॉब्लम जो हर साल मुझे सुनने को मिलता है कि भैया मेरा 11th waste हो गया, मेरा 11th revise नहीं है, 11th से मेरे से क्वेश्चन बनता ही नहीं है, हम 12th में आ गए लेकिन 11th का कुछ याद ही नहीं है। मतलब बहुत सारा चैप्टर्स ऐसा होता है ना जो 11th वाला छूट जाता है। मैं तुमको एक ऑनेस्ट बात बताऊं, ऑनेस्टली एक बात बता रहा हूं, क्लास 11th जो होता है ना, क्लास 11th है ना, as compare to class 12th बहुत टफ है, बहुत टफ है। ये सुन के तुम्हें शॉकिंग सा फील हो रहा होगा, लेकिन क्लास 11th बहुत टफ है और क्लास 12th एकदम हलवा है, सच बता रहा हूं, हलवा है। अब मैं तुम्हें एक चीज समझा रहा हूं यार, ऐसा नहीं कि ये प्रॉब्लम सिर्फ तुम्हारे साथ हो रहा है, ये प्रॉब्लम बहुत सारे बच्चे फेस कर रहे हैं कि उनका 11th waste हो गया, उन्हें फील हो रहा है कि 11th उसका वेस्ट हो गया। मैं इस प्रॉब्लम का प्रॉपर सॉल्यूशन क्या होगा, कैसे तुम 11th को पूरा कवर करोगे, पूरा इस वीडियो में मैंने हर एक चैप्टर वाइज सब कुछ डिजाइन करा है कि आखिर कैसे तुम कंप्लीट करोगे, ठीक है। तो आगे इस वीडियो में हम तुम्हें यह बता रहे होंगे कि आखिर तुम्हें क्या-क्या करना है। देखो यार, ऐसा नहीं ये चीज तुम्हारे साथ सिर्फ हो रहा है, मेरे साथ भी होता। जब मैं NEET 2019 का प्रिपरेशन करने आया था, ठीक है, NEET 2019 का, तो उस समय क्या हुआ था ना, जब मैं क्लास 11th में आया था, तुम्हें पता होगा यार कि मैं बहुत ही ज़्यादा एवरेज बच्चा था। मुझे ये भी नहीं समझ में आ रहा था कि मोल कॉन्सेप्ट क्या होता है, एवोगैड्रोज नंबर क्या होता है, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन क्या होता है, कुछ भी मुझे फील नहीं आ रहा था। लेकिन जब मैं क्लास 11th में आया था ना, मुझे पहले वेक्टर ही समझ में नहीं आ रहा था, वेक्टर होता क्या यार, यूनिट डायमेंशन क्या होता है, ऐसा ऐसा कंडीशन मेरा था। मैं टॉपर नहीं था और मैंने सिलेक्शन लिया पहली बार में, तो इस प्रकार से मुझे भी हो रहा था। लेकिन मैंने क्या करा, मतलब स्टार्टिंग के छह महीना, क्लास 11 के स्टार्टिंग के छह महीना मुझे पल्ले ही नहीं पड़ रहा था आखिर मैं कर क्या रहा हूं। हाँ, लेकिन मैं एक चीज कर रहा था, ध्यान सुनना, मैं एक चीज कर रहा था, मुझे समझ में नहीं आ रहा था। मैंने एक चीज करा कि हर एक क्लास को मैंने अटेम्प्ट करा, क्लास का नोट्स बनाया, ठीक है, क्लास का नोट्स बनाया, क्लास को अटेम्प्ट करा, क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा लेकिन समझने की कोशिश करा, मॉड्यूल्स नहीं बन रहा है कोई बात नहीं, दूसरों से पूछ के सीखने की कोशिश करा। तो मेरे अंदर एक चीज थी कि मुझे करना है, कैसे भी करना है। तो मेरे अंदर वो सीखने का, वो तो बोलता है ना उसको सीखने का ललक, वो चीज था। मैं हर एक क्लास को अटेम्प्ट करा, नोट्स बनाया, लेकिन हुआ क्या पता पता है हुआ क्या, जब हम क्लास 12th में गए ना तो मेरे पास बहुत टाइम बचा, बहुत टाइम बचा, और उस टाइम में हम क्लास 11th का मैक्सिमम टॉपिक को दोबारा से कवर कर लिए, रिवाइज कर लिए, क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए, सब कुछ कर लिए। और उसमें हुआ क्या यार, मेरा क्लास 12th के साथ साथ क्लास 11th भी स्ट्रांग हो गया। ये एकदम ऑनेस्टली मैं बता रहा हूं, अभी मुझे सडनली याद है तब मैं बताया आपको।
और ये सबके साथ होता है। आपके पास class 12th में बहुत टाइम मिलता है सिलेबस को कवर करने के लिए, ठीक है। अब कैसे करोगे मैं बता रहा हूं। पहली चीज, ये सोचना बंद कर दो कि तुम्हारा 11th waste हो गया। वेस्ट कुछ नहीं होता है। अगर आप नीट का प्रिपरेशन कर रहे हो तो अभी neet2024 में आपके पास 6 मंथ अप्रॉक्स है, और ये 6 मंथ बहुत होता है। ये 6 मंथ बहुत होता है। Class 12 तुम्हारा चल रहा होगा, बस class 12 को अच्छा करना। Class 12 बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है क्योंकि उससे मैक्सिमम क्वेश्चन नीट में बनते हैं। Class 11th बहुत टफ है, class 12 बहुत ईजी है, क्वेश्चन उससे बहुत आता है, ये याद रखना। Class 12 waste मत होने देना। आगे इस वीडियो में तुम्हें ये बता रहा हूं कि आखिर तुम्हें करना क्या है, कैसे तुम, ठीक है, कैसे तुम class 11th के साथ class 12 को कवर कर सकते हो। सबसे पहले करना क्या है कि जो भी चैप्टर तुम्हारा बैकलॉग लगा हुआ है, छूटा हुआ है, समझ में नहीं आया, करना क्या है मैं बता रहा हूं, ध्यान सुनना, ध्यान सुनना। एक सीट बनाओ, ठीक है, ऐसा, क्योंकि यार ऑनेस्टली बता रहा हूं, बिना प्लानिंग के, बिना कोई तरीके से पढ़ाई करोगे ना, जिंदगी में कभी सिलेक्शन नहीं होगा, कभी नहीं होगा। मैं खुल के बोल रहा हूं, कभी नहीं होगा। एक सीट बनाओ, इस सीट में ना इसको दो पार्ट में डिवाइड करो। एक सीट बनाया तुमने फिजिक्स के लिए, मान लो ये फिजिक्स का बनाया, ठीक है, फिजिक्स का बनाया। तुम्हें करना क्या है, दो साइड है, एक साइड में वो सारे चैप्टर्स के नाम लिखने हैं जो तुम्हें दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है, जिसका लेक्चर तुम्हें दोबारा देखने की जरूरत नहीं है। यहां पे तुम रेड कलर में ऐसे सारे चैप्टर्स के नाम लिख दो जिसका लेक्चर तुम्हें दोबारा देखने का जरूरत नहीं है, ठीक है, नहीं है, मतलब तुम्हें वो समझ में आ गया है। दूसरा क्या करना है, दूसरा तुम्हें यह करना है, इस साइड में वो सारे चैप्टर्स के नाम लिखो जिसके लेक्चर तुम्हें देखना जरूरी है, तुम्हें समझ में नहीं आया, तुम्हारा छूट गया है, बैकलॉग लग गया है, मतलब एक्स वाई जेड करके तुमने यहाँ पे मान लो एक चैप्टर हुआ, दो चैप्टर हुआ, तीन चैप्टर हुआ, चार चैप्टर हुआ, ऐसे तुमने पूरा एक लिस्ट बना लिया। उस लिस्ट, और ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों के लिए करना है, एक लिस्ट बना लिया। अब क्या है, तुम्हारे पास यहाँ पे एकदम पूरा दिख रहा है कि ये चैप्टर मेरा छूटा हुआ है, ये लेंदी है। अब तुम्हें क्या करना है, ध्यान सुना, इन सारे चैप्टर्स के आगे है ना, जैसे ये मान लो छूटा हुआ चैप्टर, ये लेफ्ट आउट चैप्टर, ठीक है, मतलब इसको दोबारा से पढ़ना है, इसको दोबारा से पढ़ना है वैसे चैप्टर है। अब तुम्हें करना क्या है कि मान लो कोई चैप्टर है यहाँ पे पहला नंबर, ठीक है, इसको कंप्लीट करने में कितना समय तुम लगा सकते हो, कितना दिन में इसको कंप्लीट कर सकते हो। मैं आगे पूरा दिखाऊंगा, पूरा दिखाऊंगा, वेट करना, पूरा दिखाऊंगा, प्रॉपर स्ट्रेटेजी दूंगा, प्रॉपर तरीका बताऊंगा। ये चैप्टर को तुम कितने दिन में कंप्लीट कर सकते हो, मान लो दो दिन में, यहां पे दो दिन लिख दो, इसको तीन दिन में, यहां पे तीन दिन, इसको दो दिन में, यहां पे दो दिन। इस प्रकार से एक लिस्ट बना लो। और मैं ऑनेस्टली बता रहा हूं, अगले एक महीना में तुम्हारा पूरा का पूरा बैकलॉग, तुम्हारा पूरा का पूरा चैप्टर जो छूटा हुआ सब कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है।
इस प्रकार से एक लिस्ट बना लेना। अब इस लिस्ट में थोड़ा सा मैं तुम्हारा मदद कर दे रहा हूं, देखो सुनना ध्यान से, ये फिजिक्स का, ठीक है, ये फिजिक्स का वो सारे Chapters मैंने लिख रखा है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और आसानी से आप कर सकते हो वन शॉट वीडियो के थ्रू। मैं टीचर्स का नाम भी बता दूंगा, कौन से टीचर से तुम पढ़ोगे तुम्हारा हो जाएगा, वो सारे टीचर्स का मैं नाम बताऊंगा। सबसे पहले सुनना, फिजिक्स अगर तुम करना चाहते हो तो फिजिक्स में बेसिक मैथमेटिक्स सबसे पहले खत्म करना। सबसे पहले बेसिक मैथमेटिक्स एक ऐसा चैप्टर है ना जो कि तुम्हें हर जगह यूज आएगा, ठीक है। बेसिक मैथमेटिक्स कर लिए, फ्लूइड मैकेनिक्स, देखो ये सारे Chapters के आगे मैंने डे लिख दिया, डे कि इसको तुम तीन दिन में कर सकते हो, इसको वन डे में कर सकते हो, तो तीन दिन में कर सकते हो, इसको तीन दिन में, मतलब इस प्रकार से मैंने एक लिस्ट दे दिया। इसको आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो। करना क्या है कि basic mathematics, fluid mechanics, work power energy, SHM, sound wave, string wave, gravitation, KTG, thermodynamics और यूनिट डायमेंशन। फिजिक्स के ये सारे Chapters ना, फिजिक्स के ये सारे Chapters अगर आप अभी कंप्लीट कर लेते हो तो आपको आगे बिल्कुल दिक्कत नहीं होगा, आप आसानी से आगे मूव कर सकते हो। मैं बता रहा हूं ये सारे Chapters को आप टोटल मिला के 18 दिन में कंप्लीट कर सकते हो। अगर रिगरस तरीके से पढ़ाई किए तो थोड़ा सा अपना एक्स्ट्रा एफर्ट लगा के पढ़ाई किए तो 18 दिन में कंप्लीट कर सकते हो। हो सकता है 18 से 20 हो जाए, 22 हो जाए, लेकिन एक महीना के अंदर आप पूरा का पूरा चैप्टर कंप्लीट कर लोगे। करना क्या है, सुना ध्यान सुना, वन शॉट लेक्चर देखना है, फिजिक्स का वन शॉट लेक्चर देखना है। अब कहां से देखना है वो मैं आगे बता दूंगा। नोट्स बनाना है, मॉड्यूल का, देखो सुनो मैं प्रोसेस पूरा पूरा प्रोसेस समझा दे रहा हूं। पहले चैप्टर का आपने मार्किंग पूरा कर लिया कि कौन कौन चैप्टर आपका छूटा हुआ, उसका लेक्चर देखो वन शॉट। दूसरा क्या करना है, नोट्स बनाना है। मैंने आपको सबसे पहले बताया कि मैंने नोट्स बना रखा था, वही मुझे काम दिया आगे समझने में। लेक्चर देखना है, नोट्स बनाना है, मॉड्यूल सॉल्व करना है, और एट द एंड अगर आपसे पीवाईक्यूज बन गया NEET का, समझो तुम्हारा काम हो गया। अगर पीवाईक्यू बन गया तो समझो तुम्हारा पूरा काम हो गया। तो सबसे लास्ट में खुद को चेक करने के लिए पीवाईक्यू सॉल्व कर लेना। देखो मैं बता रहा हूं, ये सारे ऐसे Chapters है ना, ये सारे ऐसे जो बहुत ईजी है, जो बहुत ईजी है, आप इसको आसानी से कंप्लीट कर सकते हो। तो इसका आप मतलब 100 क्वेश्चन भी अगर आप सारे Chapters में से कर लेते हो ना तो आपका काम बन जाएगा। लेकिन पहले फोकस करो चैप्टर कंप्लीट करने पे, लेक्चर देख के कंप्लीट कर लो, एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा, ठीक है। दूसरा मैं बता रहा हूं, कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो कि थोड़ा लेंदी है लेकिन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मैं बता रहा हूं काइनेमेटिक्स हो, लॉज ऑफ मोशन हो गया, सर्कुलर मोशन हो गया और रोटेशनल मोशन हो गया, ये Chapters थोड़ा लेंदी है। तो इसको अगर आप वन शॉट से करना चाहते हो ना, तो मैं बता रहा हूं एम आर सर का लेक्चर देखना, तुम्हें सब कुछ समझ में आ जाएगा, सब कुछ वन शॉट से भी देख सकते हो। क्योंकि एम आर सर ने क्या करा ना कि हर चैप्टर में क्वेश्चन प्रैक्टिस बहुत करवाया, तो तुम्हारा साथ में क्वेश्चन प्रैक्टिस भी हो जाएगा, ठीक है, तुम यहां से वो कर लोगे। तो यार ये फिजिक्स का सॉल्यूशन हो गया। देखो मैं तुम्हें एक चीज ऑनेस्टली बता रहा हूं, फिजिक्स का कौन सा बेस्ट टीचर्स को आप फॉलो कर सकते हो, मनीष राज सर मतलब एम आर सर, उनका वन शॉट लेक्चर अगर आप सही तरीके से कर लिए तो यार <laughs> मैंने अभी रिसेंटली एक बच्चे का इंटरव्यू लिया था, आपने देखा होगा मेरे चैनल पे है भाई, उसने खुद बताया कि एम आर सर मतलब सबसे बेस्ट है फिजिक्स के, ठीक है। तो उनका वन शॉट लेक्चर, पुराना लेक्चर भी है, यूट्यूब पे फ्री में भी है, जहां से भी तुम्हें पढ़ना है तो उनका लेक्चर पढ़ सकते हो। वैसे और भी सर है, Nitin Vijay sir, N B sir, जिससे मैं खुद पढ़ा हूं, मैंने खुद पढ़ा। मैं ऑनेस्टली, चलो मैं सुना रहा हूं कहानी थोड़ा सा। जब मैं नीट का प्रिपरेशन कर रहा था ना, नीट के प्रिपरेशन में मेरा बहुत सारे Chapters बैकलॉग लग गया था, और उस समय मेरे पास कोई लेक्चर नहीं था, कोई लेक्चर नहीं था, ऑनेस्टली बता रहा हूं, कोई लेक्चर नहीं था। तो मैंने क्या करा ना, बहुत सारे Chapters था ये क्लास में समझ में नहीं आया, बैकलॉग लग गया। एक दिन मैं घर पे चला गया था, उसके वजह से मेरा पूरा एसएचएम खराब हो गया। तो मैंने क्या करा पता है, मेरे पास एक पेन ड्राइव था, पेन ड्राइव था मेरे पास सोलह जीबी का, अभी भी है, था, अभी यूज़ कर रहे थे मैं। एक पेन ड्राइव था मेरे पास सोलह जीबी का और एक टूटा सा मोबाइल था। उस पेन ड्राइव में मैं, मैं लेक्चर भरवा के लाता था, साइबर कैफे से गया, एनवी सर का लेक्चर दे दो, उस समय एनवी सर का ही लेक्चर आता था, एनवी सर का लेक्चर दे दो, एनवी सर का एक लेक्चर लेके आया इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का, एसएचएम का, और उसको मतलब चार से पांच दिन में खत्म किया, डिलीट किया, नोट्स बनाया, दोबारा से दूसरा चैप्टर एसएचएम। तो भाई अगर मैं कर सकता हूं, तुम क्यों नहीं कर सकते हो? अभी तुम्हारे पास बहुत रिसोर्स है, उस समय रिसोर्स नहीं था, बट फिर भी मैंने सारा काम कर लिया। भाई एक्सक्यूज क्यों दे रहे हो? जब तक एक्सक्यूज देते रहोगे ना तब तक कुछ नहीं कर पाओगे, ऑनेस्टली बता रहा हूं, कुछ नहीं कर पाओगे। तो पहली चीज, एक कंफर्ट जोन से बाहर निकलो और बुक पेन निकालो, स्ट्रेटजी बनाओ कि कैसे करोगे। ऐसा नहीं होता कुछ भी भाई, बहुत टाइम लगता है पढ़ने में। तुम सोच रहे हो छह छह महीना में कर लेंगे, लेकिन छह महीना में यार दो साल काम को तुम अगर छह महीना में करना चाहते हो तो भाई तुम्हें एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा ना। तो ये चीज याद रखना, पढ़ना पड़ेगा। चलो टीचर का नाम मैं बता दूं, मनीष राज सर, नितिन विजय सर, अलग सर, एक महेंद्र सिंह सर है और एक तमन्ना चौधरी मैम है। मुझे इन पे ट्रस्ट है। अगर आप इन सर में से किसी का भी लेक्चर आप वन शॉट से देखते हो तो आपको एक सफिशिएंट कंटेंट मिल जाएगा, जिसको आप एक तरीके से देख के एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हो। अब रहा बात, अब तुम्हारा काम है। तुम्हारा काम क्या है कि वन शॉट वीडियो देख लिए, उसके बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस करो और एट द एंड पीवाईक्यूज करो। इतना काम तुम्हें करना है। देखो मैं ऑनेस्टली बता रहा हूं, अगर तुम्हें इन सब में भी बहुत दिक्कत हो रहा है, ठीक है, मैं एक चीज दिखा रहा हूं आपको, अगर तुम्हें बहुत सारा बैकलॉग लगा हुआ, ठीक है, बहुत सारा बैकलॉग लगा हुआ और तुम्हें समझ में नहीं आ रहा कि आखिर एग्जैक्ट स्ट्रेटजी क्या होगा, तो इसमें तुम्हें हमारा मेंटर्स आपको हेल्प कर सकता है। ये हमारे मेंटर्स हैं मेंटोरमी प्लेटफॉर्म पे, ठीक है, ये सारे हमारे मेंटर्स हैं जो कि बहुत बढ़िया स्कोर फोर रखे हैं। आप देख सकते हो बहुत बढ़िया स्कोर फोर रखे, किसी ने तीन सौ साठ ला रखा, किसी ने एक सौ पचपन, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी, मतलब ये हमारे प्रीमियम मेंटर्स है जो आपको personally one to one help करेंगे यार अगर तुम्हारा बैकलॉग लगा हुआ है तुम ऐसे कंप्लीट करो, अगर तुम्हारा मार्क्स इंप्रूव नहीं हो रहा है तुम ऐसे करो, टाइम टेबल क्या होना चाहिए ऐसे करो, फिजिक्स कैसे स्ट्रांग होगा ऐसे करो। तो ये तुम्हें बताएंगे कि आखिर कैसे NEET 2024 में तुम्हें डिजायर्ड मार्क्स स्कोर करना है, 650 लाना है, 660 लाना है, जो भी लाना है तुम्हें, ये तुम्हें बताएंगे, ठीक है। ये हमारे मेंटर्स है, ठीक है। मैं एक चीज दिखा रहा हूं यहाँ पे, हम लोगों ने एक लॉन्च करा है three layers of mentorship, three layers of mentorship, जहां पे हमारे मेंटर्स हैं तुम्हें बहुत अच्छे तरीके से दिखाएंगे, है ना। ये ऋषभ है, देख रहे हो 675 नंबर स्कोर करे थे इसने। ये हो गया संकल्प, 665 नंबर स्कोर करे थे। भाई अगर तुम इतना नंबर ला लेते हो तो बढ़िया से एम्स में चले जाओगे, बढ़िया से एम्स में चले जाओगे। और ये सारे के सारे स्टूडेंट एम्स के ही है जो तुम्हें वन टू वन गाइड भी करेंगे कि आखिर तुम कैसे कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा मेंटोरमी का प्लेटफॉर्म है, आप इसको ज्वाइन करना चाहते हो कोई बात नहीं, आप आसानी से ज्वाइन करना, कर सकते हो, ठीक है। बस याद रखना कि अगर कोई कुछ तुम्हें बता रहा है तो सुन के इस कान से इस कान से निकाल मत देना, उसको तुम फॉलो करने की कोशिश करना, क्योंकि यार जब तक इंप्लीमेंट नहीं करोगे ना तब तक कुछ नहीं सीखोगे, और इंप्लीमेंट करना बहुत जरूरी है। तो ये तुम्हें बताएंगे कि आखिर कैसे तुम नीट में अपना मार्क्स इंप्रूव कर सकते हो, ठीक है। हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मैं लिंक दे दूंगा, उस लिंक के थ्रू आप आसानी से ज्वाइन हो सकते हो। हम आपको अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ले लेंगे जहां पे आपको वन टू वन बताएंगे, ये लोग कनेक्ट हो जाएंगे आपके साथ, ठीक है। ये सारे के सारे एम्स के स्टूडेंट हैं जिन जिसने नीट में 650 प्लस, 660, 70, 80 प्लस स्कोर कर रखा है, वो तुम्हें बताएंगे कि आखिर तुम कैसे अपना मार्क्स इंप्रूव कर सकते हो, ठीक है। एक बार विश्वास करो और खुद का टाइम हमें दे दो और देखो तुम्हारा कैसा इंप्रूवमेंट होता है, ठीक है। बस मेहनत करना मत भूलना, मेहनत हर जगह जरूरी है, ठीक है। अब हम बात करते हैं केमिस्ट्री का। मैंने तुम्हें फिजिक्स में बता दिया, ठीक है, फिजिक्स में मैंने बता दिया। अब देखो केमिस्ट्री में कैसे करोगे। सबसे पहले सीट बनाना है, ठीक है, वो सिमिलर सीट आपको केमिस्ट्री का अब हम बात करते हैं। केमिस्ट्री में अगर आपका क्लास 11 छूटा हुआ, अगर केमिस्ट्री में क्लास 11 छूटा हुआ ना, केमिस्ट्री का एक सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिसमें पूरा केमिस्ट्री टिका हुआ है, पता है वो क्या है? Mole concept. मोल कॉन्सेप्ट एक ऐसा चैप्टर है जिसपे पूरा का पूरा केमिस्ट्री टिका हुआ है। अगर तुम्हें यह समझ में आ गया ना, मुझे छह महीना लगा था मोल कॉन्सेप्ट समझने में, ऑनेस्टली बता रहा हूं, छह महीना लगा था मोल कॉन्सेप्ट। लोग मुझे बोलते थे यार तुम्हें मोल समझ में नहीं आ रहा, तुम्हें एवोगैड्रोस नंबर समझ में नहीं आ रहा, क्या तुम नीट निकालोगे, ऐसे लोग हमें बोलते थे, मेरे ही बैचमेट बोलते थे।
लेकिन यार मैंने पहली बार में करा। मोल कॉन्सेप्ट क्या होता है अगर तुम्हें ये समझ में आ गया ना तो तुम्हारा पूरा का पूरा केमिस्ट्री समझ में आ जाएगा। ये इन, ये फिजिकल केमिस्ट्री में मैंने बताया कि मोल कॉन्सेप्ट, देखो ये सारे चैप्टर्स के मैंने नाम लिख दिए हैं जो क्लास 11th के हैं, जो तुम्हारे छूटे होंगे। करोगे कैसे? थर्मोडायनेमिक्स, गैसियस स्टेट और केमिकल और आयनिक इक्विलिब्रियम। आयनिक इक्विलिब्रियम को सबसे लास्ट में करना, उससे पहले ये सारे चैप्टर्स के वन शॉट वीडियो लेक्चर देख लो। किसका देखोगे वो भी मैं आगे बता दे रहा हूं। ये सारे टीचर्स हैं हमारे जो बहुत बढ़िया पढ़ा रखे हैं, मतलब ताबड़तोड़ एकदम फाड़ू लेक्चर है इनका, मैंने खुद भी देखा है। सर्वेश सर बहुत अच्छा आपको बता देंगे, पंकज सर बहुत बढ़िया, वीटी सर का इनऑर्गेनिक फाड़ू एकदम, नितेश दीवानी सर, ठीक है, एक प्रतीक गुप्ता सर है, ठीक है, प्रतीक गुप्ता सर इस सर पे पढ़ाते हैं। देखो यार प्लेटफॉर्म नॉट मैटर्स, मैं ए, एक बात कान सुन, कान खोल के सुन लो, अगर तुम्हें ऑनेस्टली सिलेक्शन लेना है ना तो ये मत सोचो कि ये सर यहाँ पढ़ा रहे हैं, this is emotion, this is ये वो, कुछ नहीं। पढ़ाई करो, जहां से तुम्हें कंटेंट मिल रहा है वहां से लेके दबोचो, नोट्स बनाओ, दिमाग में डालो, क्वेश्चन प्रैक्टिस करो। टीचर तुम्हें सिखा रहे हैं, प्लेटफॉर्म बस एक प्लेटफॉर्म है, ऐसा नहीं कि ये टीचर उस प्लेटफॉर्म से पढ़ा रहा है तो बेकार है, नहीं, टीचर पढ़ा रहा है, पढ़ाना टीचर को है, प्लेटफॉर्म को नहीं, ठीक है, प्लेटफॉर्म मायने नहीं रखता है। तो बहुत सारे सर हैं, सर्वेश सर बहुत अच्छा पढ़ा रखे हैं, पंकज सर बहुत अच्छा, वीटी सर बहुत अच्छा, नितेश सर बहुत अच्छा, प्रतीक सर बहुत अच्छा, ऋतिक सर बहुत अच्छा। तो ये सारे टीचर्स हैं जिन पे हम आप ब्लाइंडली ट्रस्ट करके अपना वन शॉट वीडियो के थ्रू कंटेंट ले सकते हो और उसके बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस, उसके बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस। तो ये सारे टीचर्स की लिस्ट हो गए। अब मैं तुम्हें बता रहा हूं, देखो ध्यान सुना, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में अगर तुम्हारा छूटा हुआ है कुछ भी तो तुम्हें करना क्या है कि केमिकल बॉन्डिंग पे कमान बनाना है। केमिकल बॉन्डिंग और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एटॉमिक स्ट्रक्चर में आ जाता है, तो ये दोनों चीज को कवर कर लेना वन शॉट से, ये दोनों कवर हो जाएगा तो तुम्हारा आगे क्लास ट्वेल्थ, क्लास ट्वेल्थ का केमिस्ट्री पूरा क्लियर रहेगा, क्लास ट्वेल्थ में कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में तुम्हें करना क्या है ना कि IUPAC nomenclature, general organic chemistry और हाइड्रोकार्बन, ये चैप्टर्स है क्लास 11th के, इस पे थोड़ा सा कमांड बनाना, इसका वन शॉट देख लो, वन शॉट देखने के बाद मतलब 150 क्वेश्चन सॉल्व कर लो, तुम्हारा हो जाएगा। आईयूपीएसी में थोड़ा ज़्यादा करना पड़ेगा क्योंकि आईयूपीएसी थोड़ा अलग अलग टाइप का होता है, ठीक है। वन शॉट देखे, नोट्स बनाए और क्वेश्चन प्रैक्टिस, इतना काम तुम्हें इसका करना है। पंकज सर का लेक्चर देख सकते हो, बहुत अच्छा है वो भी, ठीक है। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में केमिकल बॉन्डिंग देख लो, वीटी सर का देख सकते हो, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सीख लो, और फिजिकल केमिस्ट्री में मोल कॉन्सेप्ट सीख लो, सर्वेश सर से पढ़ सकते हो, मोल कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है उनका।
ठीक है, ये हो जाएगा तुम्हारा। तब हम बात करते हैं बायोलॉजी का। ये टीचर्स के लिस्ट है, टीचर्स के लिस्ट है, इनको आप फॉलो कर सकते हो। और देखो यार, ये मत बोलना कि नहीं होगा, मैं ऑनेस्टली बता रहा हूं कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। अगर आपके अंदर एक जोश है, एक रीजन है, एक रीजन के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हो, तो कभी भी आप एक्सक्यूज नहीं दोगे कि यार मेरा नहीं हो पाएगा। बहुत बार बच्चे ऐसे होते हैं उनके पास पूरा का पूरा रिसोर्सेस होता है बट फिर भी वो नहीं पढ़ पाते। यार एक बार वो सारे बच्चे के लिए सोचो ना जिनके पास रिसोर्सेस नहीं होते बट फिर भी वो बहुत अच्छा फोड़ लेते हैं, बहुत अच्छा कर लेते हैं। क्यों तुम्हारा क्यों नहीं होता है? क्योंकि तुम्हारे पास सफिशिएंट रिसोर्सेस है, तुम्हारे पास घर में बहुत लोग हैं जो पैसा कमाने वाले हैं, है ना। एक बार नहीं हुआ दूसरे बार ड्रॉप लेंगे, पापा ने तो बोल ही दिया है कि ड्रॉप ले लेना, कोई बात नहीं, हर साल ड्रॉप लेते जा रहे हैं लेते जा रहे हैं। यार ऐसा नहीं होता। जब तुम ड्रॉप ले रहे हो ना तो ड्रॉप एक, एक विल पावर से लिया जाता है यार हाँ अगर मैंने इस बार ड्रॉप लिया है तो अगली बार ड्रॉप लेने का मुझे मौका नहीं मिलना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं होता है, ऐसे तुम हर साल ड्रॉप लेते जाओगे। और याद रखना, मैं बता रहा हूं, ऑनेस्टली बता रहा हूं कि अगर तुमने नीट एग्जामिनेशन से पहले ड्रॉप लेने का सोच लिया ना तो कभी तुम्हारा सिलेक्शन नहीं होने वाला। एग्जामिनेशन से पहले कभी ड्रॉप लेने का मत सोचना, कभी भी एग्जामिनेशन से पहले ड्रॉप लेने का मत सोचना, क्योंकि अगर तुम अभी से सोच रहे हो कि मुझे ड्रॉप लेना, अगर इस बार नहीं होगा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम अगली बार ड्रॉप ले लेंगे और अगली बार ड्रॉप लेके बहुत अच्छे से पढ़ाई करेंगे और उस बार सेलेक्ट हो जाएंगे। ऐसा कुछ नहीं होता है, ऐसा कुछ नहीं होता है, ऑनेस्टली बता रहा हूं, ऐसा कुछ नहीं होता। अगर आप अभी से ड्रॉप लेने का सोच रहे हो ना तो जो भी जल्दीबाजी में एकदम एनर्जी के साथ ये चैप्टर कंप्लीट कर पाते वो भी तुम कंप्लीट नहीं कर पाओगे। तो यार कम से कम अपना पूरा एफर्ट लगाओ ना, 500 नंबर ही आएगा कोई बात नहीं, लेकिन अगर अ-, अभी से तुम ड्रॉप लेने का सोच रहे हो तो 200 नंबर 300 नंबर आएगा, जिससे तुम्हारा खुद का सेल्फ मोटिवेशन एकदम जमीन पर रहेगा, ठीक है। तो एग्जामिनेशन से पहले ड्रॉप लेने का मत सोचना। मैं बायोलॉजी के चैप्टर्स बता रहा हूँ, बायोलॉजी के ये सारे चैप्टर्स हैं, ठीक है। यार ऐसे भी बायोलॉजी बहुत ईजी है, उसको आप वन शॉट से एक बार लेक्चर देख सकते हो। बहुत सारे टीचर्स हैं, मैं टीचर्स के नाम बता रहा हूँ, टीचर्स के नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। तरुण सर एकदम भारू टीचर है, ऑनेस्टली बता रहा हूँ, इनका लेक्चर अगर आप देखते हो ना तो बायोलॉजी में आपको फील आ जाएगा, आपको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। मनीष दुबे सर हो गया, विपिन शर्मा सर, वाह बहुत बढ़िया, विपिन शर्मा सर एकदम फारू टीचर, भाई उनको तो मैं क्या ही बताऊं, Guinness book of world record बना रखे हैं विपिन शर्मा सर, ठीक है, मैं खुद भी मिला हूं, तो इनसे भी आप पढ़ सकते हो। शिव पाउजा मैम है और आकांक्षा अग्रवाल मैम है पीडब्ल्यू पे। प्लेटफॉर्म नॉट मैटर्स, मैं पहले बता रहा हूं, ऐसा नहीं कि मैं किसी प्लेटफॉर्म का प्रमोशन कर रहा हूं, नहीं, मैं टीचर्स का नाम बता रहा हूं जो मुझे पर्सनली बहुत अच्छे लगते हैं। लगता है ये चीज कि ये टीचर्स हैं जो सफिशिएंट कंटेंट प्रोवाइड कर देते हैं अपने लेक्चर्स में, वो सारे टीचर्स का मैंने नाम बता दिया। अब तुम्हारा काम है कि एक एक करके करना क्या है, पहले चैप्टर्स का लिस्ट बनाओ। लिस्ट में तुमने, तुम ये मार्क करो कि तुम्हारा कौन सा चैप्टर हो गया है, तुम्हारा कौन सा चैप्टर हो गया है, कौन, कौन चैप्टर तुम्हारा बाकी है, बाकी है, ये बाकी है। अब टाइम असाइन करो इसको 2 दिन में, इसको 3 दिन में, इसको 4 दिन में। क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, वन शॉट देखो, काम तुम्हारा है। और हाँ, मैं तुम्हें हेल्प करने के लिए बता रहा हूँ, मेरा अगर आप टेलीग्राम ज्वाइन करते हो तो टेलीग्राम पे तुमको फिजिक्स के क्लास 11th और class 12th के एनसीईआरटी के हाईलाइट्स मिल जाएंगे, जिसमें मैंने फिजिक्स के सारे हाईलाइटिंग करके दे दिया है। Class 11th और class 12th के फिजिक्स के सारे चैप्टर्स के फॉर्मूला आपको एक साथ पूरा का पूरा मिल जाएगा। Organic Chemistry का माइंड मैप मिल जाएगा। बायोलॉजी को तुम्हारा जितने भी डेट है, नेम है, नोमेनक्लेचर है, डाटा है, फुल फॉर्म है, कुछ भी सब तुम्हें मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगा, जो मैंने बहुत पहले प्रोवाइड कर रखा है और बहुत सारे बच्चे ऐसे उसको यूज कर रहे हैं। तो यार आप क्यों पीछे हो, आप भी जाके यूज करो। लेकिन याद रखना, सिलेक्शन उसका होता है जो पढ़ते हैं। अगर आप एक्सक्यूज देने के चक्कर में रह गए तो फिर से ये समय चला जाएगा। अभी तुम्हारे पास है ना फेस्टिवल सीजन है, फेस्टिवल सीजन, इसमें लाखों बच्चे इंजॉय करेंगे, ठीक है, इंजॉय करेंगे। लेकिन आप अगर पढ़ाई करोगे तो लाखों बच्चों से आगे निकल जाओगे। मैंने ब-, बोला था कि ये जो 2 मंथ है ना, अक्टूबर नवंबर, अगर ये प-, प्रॉ-, प्रॉपर तरीके से यूज कर लिए ना, तुम लाखों बच्चों से ऐसे ही आगे निकल जाओ, क्योंकि ये सारे मंथ में ना बहुत सारे बच्चे इंजॉय करने में भिड़े रहते हैं, ठीक है। तो I think आपको एक आइडिया मिल गया, आपको एक प्लानिंग मिल गया कि किस प्रकार से आप अपना बैकलॉग कंप्लीट करोगे। आपका अगर 11th wasted हो गया तो कौन से चैप्टर को पहले कंप्लीट करोगे। तो यार ये वीडियो तुम्हारे लिए हेल्पफुल रहा। मुझे कमेंट्स में बताना कि यार आप करोगे कि नहीं, क्योंकि यार जितना एनर्जी से मैंने तुम्हें समझाया और वो अगर Waste हो गया फिर मेरा बोलने का कोई मतलब नहीं बनेगा, ठीक है। तो चलिए आशा करते हैं कि आप लोग करेंगे, ऑनेस्टली आप काम करोगे, क्योंकि काम नहीं करोगे तो भाई कभी मत सोचना कि बिना पढ़े सिलेक्शन हो जाएगा। बिना पढ़े आज तक भगवान ने कुछ नहीं दिया किसी को, ठीक है। पढ़ाई करके ही तुम्हारा नंबर इंप्रूव होगा, पढ़ाई करके ही तुम्हारा सिलेक्शन होगा, और बिना पढ़े कुछ नहीं होता है। बाय बाय, टेक केयर, पढ़ाई करते रहना।